प्रॉपर्टी रिटर्न सिस्टम के हवाले से जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट की जानिब से सरकारी मुलाजमीन के नाम Final Notice जारी कर दिया गया है। और आपको बता दें कि जिस तरह से पहले से ही इस आर्डर की सर्कुलर सर्कुलर की डेट्स एक्सटेंड हो रही हैं, बार बार गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ को ये हिदायत दी जा रही है कि आप अपनी सालाना प्रॉपर्टी डिटेल्स जो है वो इस पोर्टल पर सबमिट करें, क्योंकि ये कदम कदम जो है इसलिए लिया गया था ताकि रिश्वतखोरी का पता चल सके और रिश्वतखोरी को जम्मू व कश्मीर से ख़त्म किया जा सके। रिश्वतखोरी की रोकथाम के लिए इस तरह का कदम उठाया गया था ताकि सरकार को ये पता चल पाए कि एक मुलाजिम की सालाना आमदनी कितनी है और उसके पास सालाना प्रॉपर्टी कितनी है, वो कितनी प्रॉपर्टी इस आमदनी में बना रहा है, उसकी वो कित, कितनी प्रॉपर्टी का मालिक है। लेकिन आपको बता दें कि पहले से ही इस सर्कुलर की डेट्स एक्सटेंड होते जा रही हैं, लेकिन कुछ एम्प्लॉइज़ अभी तक भी ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक इस पोर्टल पर खुद को रजिस्टर भी नहीं किया है और बाज़ ऐसे मुलाजमीन भी हैं जिन्होंने खुद को रजिस्टर तो किया है लेकिन उन्होंने प्रॉपर्टी रिटर्न सिस्टम यानी अपनी प्रॉपर्टी की डिटेल जो है वो इस पोर्टल पर सबमिट नहीं की है और फ़िलहाल के लिए इन सभी मुलाजमीन को डिफ़ॉल्टर माना जा रहा है। और इंतज़ामिया की जानिब से अब Final Notice भी इन एम्प्लॉइज़ के नाम जारी कर दिया गया है कि आप जितना जल्दी आपसे हो सके आप जल्द अज जल्द इस पोर्टल पर जाकर अपनी प्रॉपर्टी डिटेल सबमिट करें, अदरवाइज़ आपके ख़िलाफ़ विजिलेंस डिपार्टमेंट की जानिब से बड़े पैमाने पर कार्रवाई हो सकती है। क्योंकि इंतज़ामिया अगर बार बार आपको ये हिदायत दे रही है तो आपको चाहिए था कि आप इस पोर्टल पर यानी पीआरएस पर जाकर अपनी प्रॉपर्टी डिटेल सबमिट करें और ख़ुद को रजिस्टर करें। लेकिन कुछ सरकारी एम्प्लॉइज़ इसमें अभी तक नाकाम साबित हो रहे हैं, जिसके चलते अब जनरल एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट की जानिब से इन तमाम मुलाजमीन के नाम एक Final Notice जारी कर दिया गया है और ये कहा गया है कि 10 मार्च से पहले पहले आप तमाम लोग इस पोर्टल पर ख़ुद को रजिस्टर करें और अपनी प्रॉपर्टी डिटेल्स भी सबमिट करें, अदरवाइज़ आपके ऊपर कार्रवाई भी हो सकती है। आपको बता दें कि इस सर्कुलर में ये साफ़ कर दिया गया है कि बहुत सारे ऐसे एम्प्लॉइज़ हैं जिन्होंने अभी तक इस पोर्टल पर ख़ुद को रजिस्टर भी नहीं किया है और कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने खुद को रजिस्टर तो किया है लेकिन अभी तक अपनी प्रॉपर्टी डिटेल्स देने में वो नाकाम साबित हुए हैं। और जिस तरह से इंतज़ामिया का ये एक इनिशिएटिव था और इस इनिशिएटिव के तहत इंतज़ामिया ये पता लगा लगा सकती थी कि किस शख्स के पास, किस मुलाजिम के पास कितनी प्रॉपर्टी है और उसकी सालाना इनकम क्या है, क्या कहीं वो इनकम से ज़्यादा उसकी प्रॉपर्टी उसके पास तो नहीं है। इस तरह का ये इनिशिएटिव था, लेकिन अभी तक जो है पब्लिक सर जितने भी गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ हैं, कुछ लोगों ने, कुछ एम्प्लॉइज़ ने तो अपनी डिटेल सबमिट की है और ख़ुद को रजिस्टर भी किया है, लेकिन कुछ एम्प्लॉइज़ ऐसे हैं जिन्होंने खुद को रजिस्टर किया है और डिटेल सबमिट नहीं की है और कुछ एम्प्लॉइज़ ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक इस इस पोर्टल पर अपना नाम जो है वो रजिस्टर ही नहीं किया है। और ये भी कहा गया है कि जो भी लोग इस प्रॉपर्टी रिटर्न सिस्टम को सबमिट करवाने में जो है वो फेलियर साबित हो रहे हैं, इनके ख़िलाफ़ जो है वो Jammu Jammu and Kashmir Public Man and Public Servant Declaration of Assets Act and Rules के तहत जो है वो कार्रवाई होगी। और जितने भी मुलाजमीन हैं उनसे जो है ये कहा गया है कि जल्द अज जल्द आप इस पोर्टल पर जाकर अपनी सालाना इनकम और अपनी प्रॉपर्टी डिटेल सबमिट करें। अदरवाइज़ आप जानते हैं कि आज एम्प्लाइज़ के लिए आए दिन कड़े से कड़े कवानीन जो हैं वो लागू किए जाते हैं और अगर आप इसमें नाकाम साबित होते हैं तो आपके आपके ऊपर जो है वो इंतज़ामिया की कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो सकती है और विजिलेंस डिपार्टमेंट आप पर कार्रवाई करेगा। और साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि इस आर्डर में मज़ीद ये भी कहा गया है कि ऑनलाइन मोड के ज़रिए ही खुद को रजिस्टर करना था, लेकिन कुछ लोग इसमें अभी तक जो है वो डिफ़ॉल्टर्स पाए जा रहे हैं। लेकिन यानी कुछ लोगों ने अभी तक अपने फॉर्म्स जो है, अपनी डिटेल्स जो है वो इस PRS Portal पर जो है वो सबमिट नहीं की है। पहले जहां इसकी अट्ठाईस अट्ठाईस दो दो हज़ार तेईस आखिरी डेट थी, तो अब इसकी डेट जो है वो 10 मार्च 2023 कर दी गई है। और साथ ही साथ ये कहा गया है कि जितने भी एम्प्लाइज़ हैं उन्हें जल्द अज जल्द जो है इस पोर्टल पर जाकर अपनी प्रॉपर्टी डिटेल सबमिट करनी होगी और ख़ुद को रजिस्टर करना होगा। अदरवाइज़ आप पर कार्रवाई होगी और फिर आपकी कोई भी पूछ, आपसे कुछ भी नहीं पूछा जाएगा, बिना पूछे आप पर जो है वो कार्रवाई हो सकती है और कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो सकती है। लिहाजा administrative department, general administrative department की जानिब से जो ये Final Notice जारी कर दिया गया है, इसमें तमाम तर चीज़ें जो हैं साफ़ कर दी गई हैं कि एम्प्लाइज़, जो भी एम्प्लाइज़ हैं जो अभी तक डिफ़ॉल्टर्स पाए जा रहे हैं, यानी जिन्होंने खुद को रजिस्टर किया है और प्रॉपर्टी डिटेल सबमिट नहीं की है, वो जल्द अज जल्द इस पोर्टल पर जाकर, यानी प्रॉपर्टी रिटर्न सिस्टम पोर्टल पर जाकर खुद को रजिस्टर करें और अपनी सारी प्रॉपर्टी डिटेल सबमिट करें। अदरवाइज़ आपको इसका खमियाजा भुगतना पड़ेगा। और हमारी भी आप सभी से गुजारिश रहेगी कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि उन एम्प्लाइज़ तक भी, उन मुलाजमीन तक भी ये वीडियो पहुंचे जिन्हें शायद अभी इस पोर्टल के बारे में पता ना हो या पता हो और उन्हें ये पता ना हो कि एक Final Notice भी अब जारी कर दिया गया है। लिहाजा इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि तमाम तक मुलाजमीन तक, तमाम तर मुलाजमीन तक जो है ये खबर पहुँचे और वो 10 मार्च से पहले पहले अपनी प्रॉपर्टी डिटेल्स और ख़ुद को इस PRS Portal पर जो है वो रजिस्टर करें। बाकी आपकी क्या राय है आप भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। तब तक के लिए आप बने रहिए Enquirer Today के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।